doston pichhle video Mein aapne dekha tha कि मैंने यहाँ पर Gate light का वायरिंग और पाइपिंग किया था, जैसे झीरी काट कर पाइप कैसे लगाया जाता है, Gate light के लिए कैसे इसमें वायर डाला जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे, जानेंगे कि मैंने इस पर Gate light अब कैसे लगाऊंगा, कैसे लगाया जाता है और कौन सी लाइट है, किस तरीके तरीके का लाइट होता है Gate light. तो दोस्तों बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। मैं हूं पप्पू और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Pappu electrical tips. दोस्तों एक रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, सलाह सुझाव देने के लिए हमें कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि Gate light कैसे लगाया जाता है और कैसे ये दिखता है। तो दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे इस वीडियो में। दोस्तों मैं आ गया हूँ यहाँ पर, जहाँ पर हमने पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि मैंने यहाँ पर जो है वायरिंग किया था Gate light का, कैसे इसमें पाइप लगाया था। देख सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार से देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको दीवार दिख रहा होगा गेट का, यहाँ पर प्लास्टर वगैरह हो गया है पूरा, देख सकते हैं पूरा कंप्लीट हो गया है, पेंट वगैरह नहीं हो गया दोस्तों। कल दीपावली है तो दीपावली के लिए यहाँ पर लाइट लगना जरूरी है, तो इन्होंने बोला है कि यहाँ पर आप लाइट सेट कर दीजिए। एक देख सकते हैं पूरा गड्ढा गड्ढा था, पूरा मिट्टी से देख सकते हैं यहाँ पर भरा गया है, पूरा जो है मिट्टी से जो है फिल कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं आंगन पूरी तरीके से तैयार है, देख सकते हैं यहाँ पर जो भी काम बाकी है वो हो रहा है। यहाँ यहाँ पर देख सकते हैं पिलर पर हमने जो है वहाँ पर डिजाइन बना दिया है सीमेंट का, उसी के ऊपर ये लाइट लगाएंगे। तो दोस्तों देखते हैं कि ये लाइट कैसा है और कौन सी लाइट है, कैसे लगाएंगे। तो सबसे पहले ये देखिए दोस्तों, ये है लाइट, Gate light इन्होंने मंगा के रखा हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये इस प्रकार से ये लुक है इसका, दिख, दिख रहा होगा आपको। ऊपर से देख रहा है स्टील का ये बॉडी है दोस्तों, देख सकते हैं इस प्रकार से डिजाइन है, नीचे ग्लास है, बीच में रिंग रिंग सा दोस्तों आपको दिख रहा होगा दोस्तों। तो इस प्रकार से इस लाइट का लुक है दोस्तों। अब क्या करेंगे दोस्तों, इस लाइट को खोलेंगे, इसमें जो है बल्ब लगाएंगे इस प्रकार से। तो इसको हम खोल के दिखाएंगे इस प्रकार से। ये भी बल्ब लग सकता है, एलईडी बल्ब लगा सकते हैं आप चाहते हैं तो। आपको जो पहले जो सौ वाट का बॉल आता था, साठ वाट का, वो भी आप लगा सकते थे, लगा सकते हैं। इस प्रकार से देखिए इसमें वायर ये निकला हुआ है लाल सा, देख सकते हैं इसके अंदर से। और ये नट होता है दोस्तों, इसको लूज करके इसमें पाइप जैसा इसका स्टैंड आएगा उसमें ये कसा जाएगा। तो चलिए इस प्रकार से देखिए ये लाइट है। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये देख सकते हैं यहाँ पर ये खोलने के लिए दिया हुआ है, इससे खोलेंगे तो ये पूरा पार्ट ऊपर से खुलता जाएगा। ये एक कवर जैसा है, ये स्टील का, ये खुलता जाएगा। इसके अंदर ये बल्ब लगा सकते हैं, जो भी आपका इच्छा हो, जो भी बल्ब है, जो होल्डर में नॉर्मल बॉल बॉल लगते हैं दोस्तों, वो आप आसानी से इसमें लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से देखिए इसको खोला जाता है।
यहाँ पर देखिए ऊपर से जो खोलने के बाद में ये कैप जो होता है ऊपर का, उसको छोटा सा उसको निकालना होता है।
नकटा घीचे लगै छै पहिले देखही ना कतऽ घीचतै कतऽ कथी
तो क्या होता है दोस्तों, थोड़ा सा टाइट होता है क्योंकि इसमें गुना गुना सा बना होता है, पतला सा, तो इसमें फंस जाता है।
ई निकलतै।
तो इसको घुमा घुमा कर जो इस प्रकार से है इसको निकाल सकते हैं। देख सकते हैं, ऐसे घुमा घुमा कर आप निकाल लीजिए। आपको डायरेक्ट भी निकल सकता है किसी में, किसी में जो है इसका हॉल जो होता है वो बराबर होता है ना, इस प्रकार से। यहाँ पर एक गिलास सा निकला है, देखें। इसके बाद ये कैप ऊपर का बड़ा सा जो ढक्कन टाइप का है उसको भी देख सकते हैं दोस्तों। इस प्रकार से घुमा घुमा कर आप निकालिए, इस प्रकार से इसको निकाला जाता है दोस्तों। कई प्रकार का लाइट होता है दोस्तों। अगर इस प्रकार से लाइट लगता है, ऐसा समझ में नहीं आता तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर देखिए अंदर हमें बल्ब लगाना है, यहाँ पर होल्डर दिख रहा होगा नीचे से, लेकिन यहाँ पर हाथ नहीं जा पाएगा तो इसके लिए देखिए ये खोलना पड़ेगा। ऊपर से इसका स्टैंड है जो कसा था सारा कैप वगैरह, तो इसको हमें खोलना होगा। तो देखिए दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पर जो है इसमें बोल्ट दिया होता है। आप हाथ से भी किसी किसी खुल जाता है, नहीं होता है तो आप किसी भी जो है चाबी से खोल सकते हैं या फिर प्लायर से भी खोल सक खोल सकते हैं। तो जैसे आपका सुविधा हो दोस्तों, अगर हाथ से खुल जाता है हाथ से भी खुल जा, जाएगा, ज़्यादा ऐसा टाइट नहीं होता है। तो इस प्रकार से देखिए घुमा घुमा कर जो है इसको खोलना होता है। थोड़ा सा सावधानी भी देखना होगा दोस्तों। अगर आप जो पहली बार इसको ऐसा ऐसा काम कर रहे हैं दोस्तों, तो आप एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि जो भी चीज़ आप खोलते हैं उसको सीरियल बाय सीरियल लगा के रखें। देखिए ये निकलता है, पाइप टाइप का होता है दोस्तों सीरियल। तो मैं बोला था सीरियल बाय सीरियल रखिए ताकि आपको फिर से वापस लगाने में सुविधा हो। तो इस प्रकार से देखिए दोस्तों, दो हमने लगाया, दो रिंग इसमें सा दिया हुआ है, प्लेट प्लेट साइज से गोल गोल साइज में दिया हुआ और बीच में गैप दूरी रखने के लिए सब पाइप सा दिया होता है। अब इसमें जो है आसानी से बल्ब लग सकता है दोस्तों, दिखाता हूँ। देखिए आसानी से ये बल्ब लग गया। तो अब जो है इसको बाकी चीज़ नहीं खोलेंगे और वापस जो जो हमने खोला था जिस प्रकार से देखिए उस प्रकार से फिर से हम इसे लगाएंगे। तो देख सकते हैं ये रिंग हमने निकाला था। तो आप दोस्तों मैं बल्ब की बात किया हूँ दोस्तों, तो कोई भी बल्ब लगा सकते हैं आप। जीरो वाट का बल्ब भी लगा सकते हैं, कलर बल्ब भी लगा सकते हैं। रोशनी के लिए देखिए मैंने अभी बारह वाट का एलईडी बल्ब लगाया है। आप चाहे तो जो पहले जो लोग लगाते थे ज़्यादा वाट होता था दोस्तों, सौ वाट का बल्ब होता था, वो भी लगा सकते हैं। आप जैसे चाहे वैसा बल्ब लगा सकते हैं। जो आपका होल्डर में, नॉर्मल होल्डर में जो बल्ब यूज़ करते हैं वो वाला बल्ब इसमें आसानी से लग जाएंगे। देखिए दोस्तों बल्ब लगाने के बाद हम वापस जो है जैसे जैसे हम जो भी चीज़ निकाले थे खोले थे उस प्रकार से हमने वापस फंसाया हूँ। फंसाने के बाद जो है इसको देखिए कस रहा हूँ कितना सावधानी से, कितना बढ़िया से दोस्तों। तो इस प्रकार से आप भी कीजिए।
और इस प्रकार से करते हैं तो आपका काम बहुत ही शानदार होगा दोस्तों, अच्छा लगेगा। तो अब देखिए वापस से इसको कैप लगा दिया, इसको स्टैंड था वो कसने के बाद देखिए ये बड़ा सा कैप है, वो डिजाइन बन जाता है। इसके बाद ये देखिए ये फाइबर का था, फाइबर का ग्लास है दोस्तों, देखिए ये भी एक डिजाइन है। तो इसमें भी मतलब उल्टा सीधा देखना होता है दोस्तों, जब आप खोलते हैं तो किस प्रकार से इसमें होता है उस प्रकार से आप वापस इसको लगाकर इसको देखिए डबल कैप है दोस्तों, दो कैप है जिससे डिजाइन दिखने में लग, लगता है। और इसके बाद ऊपर से देखिए ये कसने के लिए, टाइट करने के लिए सबसे मेन यही होता है, क्योंकि सबसे पहले इसको खोलने के लिए यही खोलना होता है।
सवा वाट वाला चलते अच्छा।
और इस प्रकार से देखिए टाइट हो गया, इसको एडजस्ट कर लेते हैं, इधर उधर फिसलता रहता है दोस्तों, तो इसको एडजस्ट करना होता है। करने के बाद देखिए दोस्तों इसमें बल्ब हमारा जो है एलईडी हमने लगा दिया हूँ। अब क्या करेंगे दोस्तों, बाकी का भी इसी प्रकार कर लेंगे। तो देख सकते हैं कई सारे हमने चार ठो लाइट है, तो चारों सेम लाइट है दोस्तों। तो उसी प्रकार से खोल खोल के सारा बल्ब इसमें लगा लगा कर जो है इसको वापस उसी प्रकार से कस के रख लेते हैं। इसके बाद हम इसको लगाएंगे। तो दोस्तों अब लगा, सारे बल्ब लगाने के बाद आप देखिए यहाँ पर ये एक स्टैंड है, देख रहा होगा आपको, ये स्टैंड दिया हुआ है। यहाँ पर तीन ठो हॉल है, इसको इस प्रकार से देखिए कील कील्स भी आप लगा सकते हैं, चाइनीज कील होता है उस वो भी लगा सकते हैं। आप चाहे तो ड्रिल करके इसको जो है गुल्ली लेकर इसमें स्क्रू टाइट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ जगह छोटा है दोस्तों, ड्रिल का लोड नहीं लग पाएगा, हॉल नहीं हो पाएंगे, तो, तो मैंने चाइनीज कील जो है इसमें लिया हूँ। और इसको जो है देखिए इस प्रकार से ठोकने के बाद यहाँ पर कनेक्शन कर दिया हूँ, देख सकते हैं। कनेक्शन करने के बाद इसमें जो है टेप करेंगे एकदम अच्छी तरीके से, देख सकते हैं टेप भी हमने कर दिया हूँ, आपको दिख रहा होगा दोस्तों। वायर का ज्वाइंट जो था टेप कर दिया। और ये नट है दोस्तों, इसको लूज करेंगे, जो आपको पहले बोला था। लूज करने के बाद देखिए दोस्तों इसमें फंसाएंगे इस प्रकार से, ठीक है दोस्तों।
डेढ़ इंची लेते।
इसमें सीधा और टेढ़ा देखना होगा दोस्तों, बढ़िया से इसको एडजस्ट करना होगा। आपको जो तीन ठो नट है दोस्तों, उस नट को एडजस्ट करके आपको इधर उधर करना होगा। देख, देख सकते हैं इस प्रकार से ये लुक आपको नज़र आ रहा होगा। इसके बाद क्या है जिसको हम टाइट कर देंगे। देखिए ये नट जो हमने दिखाया था दोस्तों, इसको जो है हम बढ़िया से इसको टाइट कर देंगे। देख सकते हैं बहुत ही आसान से हो रहा है दोस्तों। और ये टाइट करने के बाद आपको दिखाते हैं कि कैसा ये दिखता है। तो बढ़िया से अगर हाथ से भी टाइट नहीं होता है तो आप चाबी या प्लास से भी थोड़ा सा कर दिए, ताकि इधर उधर लाइट ना हो, किसी भी हवा या किसी भी तूफान अगर किसी प्रकार से होता है तो ये गिर गिरने का चांस नहीं रहेगा। इस प्रकार से देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर देखिए लगा दिए हैं और ये लाइट इस प्रकार से देखिए हो गया। अब दूसरी तरफ यहाँ पर भी लगाएंगे दोस्तों, कोना में जो चार ठो लाइट लगनी है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर अब इस प्रकार से हमने सारे लाइट को लगाया हूँ। और ये देखिए यहाँ पर दोनों लाइट आपको दिख रहा होगा कितना खूबसूरत दिन है दोस्तों। अभी लाइट का ज़्यादा वो नहीं लगेगा। इसके बाद देखिए एक लाइट और रह गया दोस्तों यहाँ पर इस पिलर के ऊपर, तो यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ दोस्तों। वहाँ पर उसी प्रकार से सेम उसी प्रकार से कनेक्शन करेंगे जैसे आपने पहले लाइट में देखा था। और इसी प्रकार से इसको स्टैंड को ठोका गया है। ठोकने के बाद देखिए दोस्तों हम इसको कनेक्शन कर लेते हैं। फिलहाल दोस्तों कल दीपावली है, तो दीपावली के लिए स्पेशल ये वर्क हो रहा है दोस्तों, ताकि दीपावली का दिन जलना चाहिए, थोड़ा अच्छा लगे। तो इसलिए ज़्यादा प्रेशर था दोस्तों कि कम से कम हमारा मेरा लाइट जो है यहाँ पर गेट पर सेट कर दीजिए। इसके बाद जो भी काम होगा होता रहेगा, क्योंकि इसमें पेंट होना है। ठीक है दोस्तों, कलर होगा मकान का, गेट का, तो अभी नहीं हुआ, बाद में होता रहेगा। तो हमने लाइट का काम जो है यहाँ पर ख़त्म कर लेते हैं। बाकी का काम बेल स्विच का है दोस्तों, तो बेल अभी नहीं लगा लगाऊंगा, बेल स्विच नहीं लगाऊंगा क्योंकि इतना समय नहीं है। क्योंकि आप जानते होंगे, आप एक इलेक्ट्रिशियन होंगे तो आपको पता होगा दोस्तों कि कि दीपावली में कितना प्रेशर रहता है, कितना काम होता है। तो ये थोड़ा जल्दबाजी के था यहाँ पर, तो हमने पहले लाइट को इसको सेट कर देते, इसके बाद बाकी का काम होता रहेंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा दोस्तों, चारों खंभे पर जो है लाइट पिलर पर दिख रहा होगा, एक मैं लगा रहा हूँ, इसको भी आप फाइनल करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये मकान का लुक है। आगे का देखिए पूरा प्लिंथ, नीचे जो ज़मीन है वो भी प्लास्टर वगैरह होना है। तो फिलहाल अभी जो है टेम्परेरी इन्होंने काम करवाया है, इसके बाद बाकी जो है फिनिश फिनिशिंग होगा, देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों बहुत ही आप लोगों के लिए मैं ये वीडियो बनाता हूँ, आप लोग का प्यार मिलता है, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, आप मेरे वीडियो देखते हैं। तो इस प्रकार से देखिए चारों लाइट हमने यहाँ पर सेट कर दिया हूँ। इसके बाद थोड़ा सा जला कर भी दिखा देंगे दोस्तों, ताकि आपको समझ में आ जाएंगे कि वायरिंग मेरा सही है या क्या है, क्योंकि मैं अभी लाइट ही लगाया हूँ। इसके बाद जो है अब इसको चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर लाइट दे दिया हूँ, देख सकते हैं। और ये आपको देख रहे हो लाइट ब्लिंक कर रहा है दोस्तों, ये दिन है दोस्तों। और कैमरा का कोई इशू होता है दोस्तों तो आपको डायरेक्ट बल्ब जलता हुआ नहीं दिख रहा, लेकिन इसमें ब्लिंक करता हुआ दिख रहा है।
इसके बाद दोस्तों दिखाता हूँ कि अंधेरा में कैसे दिखता है ये लाइट। तो देख सकते हैं दोस्तों अंधेरा हुआ है और हमने लाइट जला कर देखिए देख देख रहा हूँ। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा सा ये लुक दिख रहा होगा दोस्तों। सामने देख रहे हैं दोस्तों ये घर है दोस्तों, वहाँ पर जो है लरी लगाए हुए दीपावली के लिए। और यह गेट पर आप देख सकते हैं ये लाइट जो गेट लाइट आपको जो लगाया हूँ वो देखिए कितना शानदार कितना बढ़िया दिख रहा है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, thank you very much.